अगर आप अपने आप को एक्सेल एक्सपर्ट समझते हो और आपको ये नहीं पता CONCATENATE, CONCAT और TEXTJOIN में डिफरेंस क्या है, तो ये आपके लिए प्रॉब्लम वाली बात हो सकती है, क्योंकि अक्सर इंटरव्यू में पूछा जाता है कि इन तीनों के बीच में डिफरेंस कौन सा है। आपका एक छोटा सा सवाल भी आपको मात दे सकता है इंटरव्यू में। तो इस वीडियो में जानते हैं कि इन तीनों के बीच में एक्चुअल में डिफरेंस क्या है, कौन सा पहले यूज किया जाता था और कौन सा अब हमें यूज करना चाहिए। तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में और चलिए शुरू करते हैं अपने आज के इस टॉपिक को। तो देखिए यहाँ पे मेरे पास है तीन शीट है, पहली है CONCATENATE की, दूसरी है CONCAT Formula की और थर्ड है TEXTJOIN के लिए। इन तीनों को हम प्रैक्टिकल करके देखेंगे कि इन तीनों के बीच में एक्चुअली डिफरेंस क्या है। तो देखिए यहाँ पे मेरे पास एक डेटा है जिसमें first name, last name, department और लोकेशन है। और अक्सर होता है कि हमें ये सब चीजें मर्ज करके कहीं पे देनी होती है। तो मान लीजिए अगर हमें मर्ज करनी है तो हम कौन से फॉर्मूला का यूज कर सकते हैं, हम इन तीनों ही फॉर्मूले का यूज कर सकते हैं। लेकिन कुछ फॉर्मूलाज के कुछ ड्रॉबैक है जिसकी वजह से कुछ नए फॉर्मूले को इंप्लीमेंट करना पड़ा। तो सबसे पहले देखते हैं CONCATENATE Formula क्या करता है और कैसे वर्क करता है। इक्वल टू CONCATENATE. अब इसको अगर हम देखें तो देखिए यहां लिखा है कि join several text strings into one text string. ये क्या करता है, कुछ अलग-अलग टेक्स्ट स्ट्रिंग को आपस में मर्ज कर देता है एक स्ट्रिंग में। मैं करता हूं ब्रैकेट ओपन text1। अब देखिए ये कैसे काम करता है, यहाँ पे आपको क्या होता है कि एक एक करके सेल देना होता है कॉमा दे दे के, ठीक है। अब मान लीजिए मैंने पहला सेलेक्ट करा फर्स्ट नेम, देन कॉमा, फिर मैंने लास्ट नेम सेलेक्ट करा, फिर कॉमा करा, then finance, then comma, then location जो भी थी, और ब्रैकेट बंद करके एंटर। देखिए मेरे को यहाँ पे डेटा मिल गया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अब मान लीजिए कि हमें यहाँ पे एक स्पेस ऐड करना है, तो हम क्या कर सकते हैं, आप जानते हैं कि हम क्या करेंगे, स्पेस एक स्ट्रिंग है तो इसको हम डबल कोट में देते हैं, तो double quote space double quote then comma. इसी तरीके से हम हर जगह ऐसा ही कर देंगे, double quote space double quote comma, और देन लास्ट में हम करते हैं double quote space double quote comma. अब मैं एंटर मारता हूं। अब अगर आप यहाँ पे देख रहे हैं तो डेटा परफेक्टली आ गया, और अगर मैं इसको नीचे तक पेस्ट करूं तो सारा डेटा ठीक है। लेकिन इसका ड्रॉबैक क्या है, इसका ड्रॉबैक देखिए मैं आपको बताता हूं। यहां तो आपने मर्ज कर दिया, लेकिन अगर आप इसे एक साथ मर्ज करना चाहते हैं तो यहां पे वो चीज नहीं हो पाती। देखिए मैंने इसको पूरा सेलेक्ट करा, मैं चाहता हूं कि ए टू से डी टू तक की जो पूरी मेरी रेंज ऑफ सेल है वो मर्ज हो जाए, एंटर। अब यहाँ पे देखिए एरर दे रहा है, और ऐसा नहीं है इसी शीट में एरर दे रहा है, ये हर एक रिकॉर्ड में एरर दे रहा है, यानी कि इसमें हम वो चीज नहीं कर सकते जहां पे हमें मल्टीपल सेल रेंज के साथ देने हो। अब CONCATENATE फॉर्मूले में जो प्रॉब्लम थी उसे देख के एक्सेल वालों को ये लगा कि इसकी वजह से हमारे यूजर को प्रॉब्लम हो रही है, तो अब क्या किया जाए। तो उन्होंने सोचा कि एक्सेल एक बच्चे को जन्म नहीं दे सकता तो क्या हुआ, लेकिन एक फॉर्मूले को तो जन्म दे सकता है। तो उन्होंने लॉन्च कर दिया एक नया Formula जिसे हम कहते हैं CONCAT. चलिए जानते हैं कि जो प्रॉब्लम CONCATENATE में थी उसे CONCAT में किस तरीके से दूर किया गया है। अब यहाँ पे CONCAT Formula, अब देखिए हम इसे देखते हैं प्रैक्टिकल कैसे लिखते हैं, इक्वल टू CONCAT, ठीक है। ये क्या करता है, concatenates a list of range of text string. देखिए पहले हमने CONCATENATE में देखा था कि वहां पे लिखा था कि several text string into one string, यहाँ पे है list of range of text string, यानी कि ये रेंज के साथ काम कर सकता है, ठीक है। मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ। अब देखिए यहाँ पे एक आर्ग्यूमेंट देना है text1. मान लीजिए मैंने पहले टेक्स्ट आर्ग्यूमेंट दिया फर्स्ट नेम, ठीक है, comma last name, comma department, comma location, then enter, ठीक है, यहाँ पे आ गया। अब आप यहाँ पे देखिए, अगर मैं इसको क्या करता हूँ, अगर मैं CONCAT के साथ देता हूँ और एक पूरी रेंज ऑफ सेल देता हूँ तो ये काम करेगा। देखिए ये इसने पूरा काम करा। बस एक प्रॉब्लम है कि यहाँ पे स्पेस नहीं आ रहा, लेकिन जब हमें स्पेस देना पड़ेगा तब वहां पे हमें ये एक एक करके लिखना पड़ेगा, वहां पे ये काम नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो इसमें भी एक ड्रॉबैक निकल के आ रहा है। अब एक्सेल को लगा कि CONCATENATE में भी यूजर को प्रॉब्लम थी और CONCAT में भी यूजर को प्रॉब्लम आ रही है, तो अब किया क्या जाए। तो उन्होंने सोचा कि let's make another new formula. तो उन्होंने नया एक Formula बनाया TEXTJOIN से। अब TEXTJOIN में ऐसा क्या है जो CONCATENATE और CONCAT में नहीं था। अब ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है TEXTJOIN. अब ये क्या करता है, सबसे पहले ये देख लीजिए, equal to text join concatenate a list of range of text string using a delimiter. अब जो प्रॉब्लम हमारी CONCAT में आ रही थी वो प्रॉब्लम Excel वालों ने TEXTJOIN में रिमूव कर दी पूरी तरीके से। अब देखिए ये कह रहा है कि यहाँ पे आप एक लिस्ट और range of text string use कर सकते हैं साथ में यूजिंग अ delimiter, ठीक है, ब्रैकेट ओपन। अब देखिए यहाँ पे जो कुछ आर्ग्यूमेंट है इनको आप ध्यान से समझिए। पहला है delimiter. Delimiter मानी कि आप अपने जो टेक्स्ट सेल है उनको जो डिवाइड करना चाहते हैं वो किस बेस पे करना चाहते हैं। मैं चाहता हूं कि यहाँ पे स्पेस आ जाए, ठीक है, या आप कुछ भी कर सकते हैं, एट द रेट हाइफन कुछ भी हो सकता है वो। मैं लिखता हूं double quote space double quote comma. उसके बाद देखिए ये कह रहा है ignore empty cells when concatenating. देखिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि मान लीजिए अगर आपका यहाँ पे कोई जो सेल है वो ब्लैंक है, आप उसको क्या करना चाहते हैं, इग्नोर करना चाहते हैं या उसको आप इंक्लूड करना चाहते हैं, ठीक है। तो इसके लिए सबसे पहले मैं इस फॉर्मूले को हटाता हूँ और एक दो सेल है जिनको मैं ब्लैंक कर देता हूँ। यहाँ पे हम डिपार्टमेंट ब्लैंक करते हैं और यहाँ पे हम लास्ट नेम ब्लैंक कर देते हैं, ठीक है। और दोबारा Formula लिखते हैं इक्वल टू TEXTJOIN. तो delimiter हमने यहाँ पे कहा था कि double quote space double quote comma. इसके बाद हम इसको ट्रू कर देते हैं। ट्रू का मतलब है कि जैसे ही इसे कोई ब्लैंक सेल मिलेगा ये उसे इग्नोर कर देगा, देन कॉमा। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कि आप सेपरेट सेपरेट सेल को कैसे सेलेक्ट करेंगे एंड देन पूरी रेंज ऑफ सेल को। तो सबसे पहले मैं आशीष को सिलेक्ट करता हूँ, कॉमा, उसके बाद last name, then department, then location और ब्रैकेट बंद एंटर। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यहाँ पे हमें बार-बार स्पेस नहीं देना पड़ा है। और अगर मैं इसे नीचे तक ड्रैग करूं तो देखिए यहाँ पे क्या करा है इसने, जो ही इसको ब्लैंक सेल मिला है इसमें यहाँ पे डबल स्पेस नहीं आया है, क्योंकि एक स्पेस तो हो गया हमारा delimiter का और दूसरा ये डिपार्टमेंट का। मान लीजिए कि अगर मैंने ये ट्रू की जगह फॉल्स लिख दिया, ठीक है। अब ये क्या करेगा, अब इसको इग्नोर नहीं करेगा। देखिए मैं एंटर मारता हूँ और यहाँ पे आपको अब वर्मा और दिल्ली के बीच में दो स्पेस दिखाई देंगे। देखिए अब यहाँ पे विड्थ है वो ज़्यादा हो गया है, ठीक है। तो आपको ये मोस्टली आपको यहाँ क्या करना है, ये आपको ट्रू ही रखना है और एंटर। अब ये मैं नीचे तक ड्रैग कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये हो गया कि जब आप single single cell separate enter कराएंगे, मान लीजिए जो उसका बहुत अच्छा फीचर है वो है लिस्ट का। अब मान लीजिए कि मैं इसे हटाता हूं और पूरी लिस्ट ऑफ रेंज सेलेक्ट करता हूं, ठीक है, और एंटर मारता हूं। अब देखिए इसने पूरी लिस्ट को एक बारी में सेलेक्ट भी कर लिया और ये सब पे काम भी कर रहा है। तो TEXTJOIN बहुत ही यूजफुल Formula है। यहाँ पे आपको delimiter का ऑप्शन मिलता है, यहाँ आपको ब्लैंक cells को रिमूव करने का ऑप्शन मिलता है कि आप उसको इग्नोर करना चाहते हैं नहीं, और पूरी की पूरी जो लिस्ट होती है उसे एक साथ यूज भी करने का मौका मिलता है। अगर ये फाइल आपको प्रैक्टिस के लिए चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया, आप वहां पे जाके क्लिक करके इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। अंत में इतना ही, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना ना भूले इस चैनल को।